दोस्तों, एक बच्चे के लिए उसका टीचर हमेशा स्पेशल होता है। वो अपने टीचर को कभी भी एक सामान्य व्यक्ति नहीं समझता। दोस्तों, आज हम लोग ऐसी ही एक पोएम पढ़ेंगे जो कि Peter Dixon के द्वारा लिखा गया है, जिसका टाइटल है Where Do All the Teachers Go, जिसमें एक बच्चे के मन में अपने टीचर के लिए कई तरह के प्रश्न उठ रहे हैं और वो उन प्रश्न को जानने के लिए देखिए क्या करता है। तो चलिए इस पोएम को लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं। Where do all the teachers go when it's four o'clock? यहाँ पर ये छोटा बच्चा अपने आप से पूछ रहा है कि जो हमारे टीचर्स हैं, जो हमें स्कूल में पढ़ाया करते हैं, वे लोग कहाँ चले जाते हैं जब घड़ी में चार बज जाता है। तो जब हमारा स्कूल छुट्टी आता है उसके बाद हमारे टीचर हमारे स्कूल को छोड़ करके कहाँ चले जाते हैं। Do they lives in houses and do they wash their socks? क्या इनका भी कहीं पे कोई घर है? क्या ये लोग भी कहीं कोई घर में रहा करते हैं? क्या ये लोग अपने सॉक्स को खुद धोते हैं? क्या ये लोग अपने कपड़े को खुद धोते हैं? Do they wear pyjamas and do they watch TV? क्या ये लोग पजामा पहनते हैं? क्या ये लोग टीवी देखते हैं? And do they pick their noses the same as you and me? क्या ये लोग भी अपनी नाक को साफ़ किया करते हैं जैसे हम और तुम अपने नाक को साफ़ किया करते हैं? Do they live with other people? क्या ये लोग भी दूसरों के साथ रहते हैं? क्या ये लोग भी दूसरों के साथ मिलजुल कर रहा करते हैं? Have they mums and dad? क्या इनके भी मम्मी और पापा होते हैं? क्या इनके भी मम्मी और पापा हैं? And were they ever children and were they ever bad? क्या ये लोग भी एक समय हमारी तरह छोटे बच्चे थे? क्या ये लोग भी बदमाशियाँ किया करते थे? क्या ये लोग भी एक छोटे बालक थे जो कि बदमाशियाँ किया करते थे, नटखट बालक थे? Did they ever never spell right and did they ever make mistakes? क्या ये लोग भी किसी भी वर्ड का करेक्ट स्पेलिंग नहीं लिखा करते थे? क्या इनसे भी मिस्टेक्स हुआ करती थी? Were they punished in the corner if they pinched the chocolate flakes? क्या ये लोग भी क्लास में कभी चॉकलेट खाते हुए पकड़े जाते थे तो क्या इन लोगों को भी पनिशमेंट मिलता था? क्या इन लोगों को भी क्लास के किसी कॉर्नर में कान पकड़ के खड़ा कर दिया जाता था? Did they ever lose their hymn books? Did they ever leaves their greens? दोस्तों, हिम बुक बोलते हैं प्रेयर के बुक को। तो क्या जब वे लोग छोटे होंगे तो क्या उनसे भी उनका प्रेयर बुक खो जाता होगा? क्या वे लोग भी अपने लंच को कंप्लीट नहीं करते होंगे? क्या वे लोग अपने भोजन को छोड़ दिया करते होंगे? ग्रीन्स का मतलब होता है भोजन। क्या वे लोग भी अपने भोजन को छोड़ दिया करते होंगे? Did they scribble on the desktops? Did they wear old dirty jeans? Scribble का मतलब होता है चीसना या लिखना। क्या वे लोग भी जब छोटे होंगे तो अपने बेंच के ऊपर कुछ लिखा करते होंगे, अपने बेंच को गंदा किया करते होंगे? क्या वे लोग भी ओल्ड डर्टी जीन्स को पहना करते होंगे, पुराने जीन्स को पहना करते होंगे जो डर्टी होंगे? दोस्तों, यहाँ तक ये बच्चा बोल रहा है, क्या हमारे टीचर जो हमें पढ़ाया करते हैं, क्या वे लोग एक साधारण से मनुष्य हैं या तो फिर वो लोग एक ऑर्डिनरी पर्सन है? ये बात उस बच्चे के मन में आ रहा है, क्या हमारे टीचर एक ऑर्डिनरी पर्सन है या फिर हमारे जैसा ही एक साधारण मनुष्य है? दोस्तों, इन सभी बातों को जानने के लिए देखिए ये बच्चा क्या करेगा। बच्चा बोलता है आगे, I will follow one back home today. आज मैं अपने एक टीचर का पीछा करते हुए उनके घर तक जाऊंगा। I will follow one back home today.
I will find out what they do. आज मैं देखूंगा, उनका पीछा करते हुए उनका घर जाऊंगा और देखूंगा कि वे लोग क्या करते हैं अपने घर जाने के बाद। Then I will put it in a poem, और उसके बाद मैं उनके सारे एक्टिविटीज़ को एक पोयम में रख दूंगा, एक पोयम के रूप में लिख दूंगा। That then can read to you, और फिर आप उस चीज़ को, उस पोयम को पढ़ सकते हो और जान सकते हो अपने टीचर के बारे में, हमारे टीचर के बारे में कि वे लोग क्या करते हैं। तो दोस्तों, आपको ये पोयम कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।